Hello friends hello friends welcome to our new video of Future Retail. तो फ्रेंड्स Future Retail के कल के सेशन में हमें एक अच्छा खासा उछाल देखने को मिला था, जहां पे 5.72% अप था ये शेयर, लेकिन आज के सेशन में हमें जो है गिरावट देखने को मिल रही है। तो फ्रेंड्स क्या कुछ नेगेटिव न्यूज़ है जिसकी वजह से हम गिरावट देख रहे हैं Future Retail के शेयर में? तो फ्रेंड्स इसका आंसर है नो। फिलहाल रशिया और यूक्रेन का जो वॉर स्टेटस बना हुआ है उसी की वजह से वर्ल्ड वाइड सारी मार्केट जो है गिर रही है और उसी की वजह से हमें Future Retail के शेयर में भी जो है थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिल रही है आज के सेशन में। लेकिन और एक लेटेस्ट अपडेट है जो लेंडर्स की तरफ से निकल के आया है, जो मैं आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट आप लोगों के लिए, जिसके लिए आपको सिर्फ एक सेकंड लगता है, मेरे सब्सक्राइब बटन को प्लीज़ हिट कीजिएगा ताकि आपको जो है हमारे चैनल के थ्रू आने वाले सारे ट्रेंडिंग शेयर्स के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं और क्विकली इस वीडियो को कवर करते हैं। Future Retail Limited lenders add rider for inter creditor pact. तो इसका मतलब क्या है? Lenders of Future Retail are not inclined to sign any inter-creditor agreement until promoter Kishore Biyani presents a workable debt restructuring plan to revive the hypermarket operator, said people aware of the development. तो यहाँ पे क्या है, जो इंटर कॉर्पोरेट एग्रीमेंट है उसके ऊपर किसी भी तरीके का साइन जो है नहीं करेंगे। इसमें ऑलमोस्ट 28 बैंक्स है जो लेंडर्स है Future Retail के और उनको लीड कर रहा है फिलहाल एसबीआई। तो ये किसी भी तरीके का साइन नहीं करेंगे जब तक जो किशोर किशोर बियानी जी है उनका ग्रुप जो है वो कुछ डेप्ट रिस्ट्रक्चरिंग कैसे करेंगे या उसका प्लान जब तक नहीं लाते तब तक किसी भी तरीके का जो है साइन यहाँ पे नहीं करेंगे। इसका मतलब उनको डेफिनेटली डेप्ट रिस्ट्रक्चरिंग का प्लान जो है सबमिट करना पड़ेगा और अगर डेप्ट रिस्ट्रक्चरिंग का प्लान अगर नहीं करते हैं वो सबमिट, जो कि मार्च थर्ड को जो है एक्सपायर होने वाला है, तो डेफिनेटली लेंडर्स ऑलरेडी डिसीजन ले चुकी है कि उनके जो स्टोर्स है उनकी बिडिंग प्रोसेस ओपन की जाएगी। तो ये दोनों तरफ से थोड़ी सी विन विन सिचुएशन है, लेकिन जो केस चल रहा है अमेजॉन के साथ उसके ऊपर भी काफ़ी निर्भर है जो एनसीएलटी के पास है अभी। जैसे एनसीएलटी का कुछ अपडेट आता है, आई थिंक इस वीक या नेक्स्ट वीक के एंड तक आ जाना चाहिए, तो मैं आप लोगों तक इमीडिएटली जो है ये सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा। तो यहाँ पे देखिए, lenders led by Bank of India are scheduled to meet later this week to decide on the next course of action given that deadline to sign ICA end on March 3. तो यहाँ पे जो है ये जो है नेक्स्ट वीक जो है आने वाला, वहाँ पे जो है मीटिंग होने वाली है लेंडर्स की, और उसी हिसाब से जो है फेब्रुआरी सॉरी मार्च थर्ड को जो एक्सपायर होने वाला है ये आईसीए, उसके ऊपर जो है डिसीजन लिया जाएगा। तो यही इंपॉर्टेंट अपडेट था फ्रेंड्स Future Retail से रिलेटेड जो हमने रिसेंटली देखा था, जो आप लोगों तक शेयर किया। Thank you for watching this video.